हम बात कर रहे हैं H F C L की। आज के दिन की बात करें तो फ़िलहाल स्टॉक में हमको चार परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ स्टॉक जो है ट्रेड होता नज़र आ रहा है। हम देख सकते हैं इस वक्त स्टॉक चौरानवे पॉइंट ज़ीरो पाँच पैसे पर फ़िलहाल ट्रेड होता नज़र आ रहा है। बड़ी गिरावट के बाद स्टॉक ने बाउंस बैक कर दिया है। कल की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि इससे पहले जिस लेवल से स्टॉक ने बाउंस बैक किया था सेम उसी लेवल से बाउंस बैक हो रहा है। इस बाउंस बैक के साथ जो मेजर रेजिस्टेंस था नाइन्टी का लेवल, इसको भी ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन होता नज़र आ रहा है। नीचे की ओर अब नाइन्टी का जो लेवल है तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है। यहाँ से स्टॉक रिकवरी दिखा सकता है, अपने इस हाई को ब्रेकआउट करता नज़र आ सकता है। इसके पूरे पूरे चांस बन रहे हैं क्योंकि स्टॉक ने सेम सपोर्ट से ही बाउंस बैक किया। इससे पहले जहाँ से बाउंस बैक किया था उसी लेवल से स्टॉक ने हमको बाउंस बैक करता नज़र आ रहा है। पिछली वीडियो में हमने इसको एनालाइज भी किया था। देख सकते हैं इस वक्त भी हम कि स्टॉक उसी लेवल से सेम सपोर्ट से बाउंस बैक हो रहा है, तो इसके अपने हाई के ब्रेकआउट के चांस बन रहे हैं। अभी इमीडिएट जो स्टॉक रेजिस्टेंस फेस करने वाला है अट्ठानवे हंड्रेड के लेवल तक का स्टॉक जंप दिखा सकता है। इस लेवल पर स्टॉक मेजर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। हंड्रेड के लेवल का ब्रेकआउट होना इम्पोर्टेंट है लगातार तेज़ी के लिए, और स्टॉक ब्रेकआउट करता नज़र आ सकता है चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग। अगर हंड्रेड का लेवल ब्रेकआउट हो जाता है तो नेक्स्ट टारगेट बनेगा one zero eight, one one zero का वन हंड्रेड टेन का लेवल बनेगा, और इसको ब्रेकआउट कर गया तो वन फिफ्टीन से लेके वन ट्वेंटी तक के टारगेट आप शॉर्ट टर्म में H F C L दिखा सकता है। H F C L में हमको वन ट्वेंटी तक के टारगेट आप शॉर्ट टर्म में ही देखने के लिए मिल सकते हैं। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।